जैसे महिलाएं अपने स्किन का ख्याल रखती हैं, वैसे पुरुष अपने स्किन का ख्याल नहीं रखते। मेंस अक्सर अपने स्किन को लेकर उतना ज़्यादा ध्यान नहीं देते और उसे इग्नोर करते चले जाते हैं, जबकि ऐसा नहीं होना चाहिए। जैसे महिलाएं अपने स्किन का ख्याल रखती हैं, वैसे ही पुरुषों को भी अपने स्किन का ख्याल ज़रूर रखना चाहिए, क्योंकि बदलते मौसम के साथ स्किन किसी का भी हो उसमें गंदगी बैठ जाती है और इसके साथ साथ स्किन में झाइयाँ, टैनिंग, सनबर्न और कई तरह की परेशानियाँ होने लगती हैं। गर्मियों में स्किन रूखी हो जाती है, ना सिर्फ शरीर को ही बल्कि स्किन में भी पानी की कमी हो जाती है, जिसके कारण जो आपका स्किन है, जो आपका लुक है, वो पूरा का पूरा ख़राब हो जाता है। लड़कियां या फिर महिलाएं हमेशा ही इस गर्मियों में सनस्क्रीन का इस्तेमाल करती हैं, धूप से बचती हैं, लेकिन पुरुष ऐसा नहीं करते, जबकि उन्हें करना चाहिए। इसीलिए आज हम आपको बताने वाले हैं गर्मियों में पुरुष यानी मेंस अपने स्किन का ख्याल कैसे रख सकते हैं। नमस्कार, मैं हूं आशुकेश तिवारी और आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज़ का digital platform India news health. आइए बात करते हैं पुरुषों के स्किन केयर पे। सबसे पहला उपाय हम आपको बताएंगे और वो उपाय बेहद ही आसान है। बस आपको एक केला लेना है, उसे मैश करके उसमें दो चम्मच गुलाब जल और एक चम्मच ऑलिव ऑयल मिक्स कर देना है। इस पैक को चेहरे पर अप्लाई करें। सूखने पर ठंडी पानी से चेहरे को धो ले। अगर पुरुष यह तरीका अपनाते हैं तो उनके चेहरे की स्किन को बेहद ही ज़्यादा अच्छा फील मिलेगा और इसके साथ साथ मुहासे और जो गंदगी होती है आपके स्किन पे वो दूर भाग जाएगी। वही दूसरा उपाय है तीन से चार स्ट्रॉबेरी को मैश करके इसमें एक चम्मच ऑलिव ऑयल और एक चम्मच शहद को, इससे आपके स्किन से एक्ने और सनबर्न जैसी दिक्कत तो दूर होगी ही, डेड स्किन भी निकल जाएगी। वही अगला उपाय है कि अगर आपके चेहरे की स्किन ठीक हो लेकिन हाथ पैर ख़राब नज़र आ रहे हैं तो ये भी अच्छा इंप्रेशन लोगों के सामने नहीं बैठाती। इसके लिए आपको दो चम्मच ओट्स को सात से आठ चम्मच दूध में एक घंटे तक भिगो देना है। इसको अच्छी तरीके से फेंट लेना है और इस पर अपने हाथ पैर पे मसाज करना है, जैसे आप स्क्रब से करते हैं, और बाद में ठंडे पानी से धो लेना है। इससे हाँ, आपके जो हाथ पैर होते हैं वो गंदे नहीं दिखेंगे, अच्छे दिखेंगे, फ्रेश दिखेंगे। अक्सर महिलाएं आंखों के नीचे डार्क सर्कल से भी परेशान रहती हैं और उसको लेकर बहुत ही ज़्यादा चिंतित रहती हैं। ये परेशानी पुरुषों के लिए भी दुखदायक होती है। ऐसे में आप इसे निजात पाने के लिए दो चम्मच गुलाब जल और दो चम्मच एलोवेरा जेल को एक साथ मिक्स कर लें। इसमें थोड़ी सी कॉटन को डिप करें और इसे अपनी आंखों के नीचे अच्छे तरीके से अप्लाई करें। पंद्रह मिनट के लिए लगा रहने दें, फिर चेहरे को ठंडे पानी से धो लें। जब आप इसे ठंडे पानी से धो लीजिएगा तब इससे भी आपके स्किन को एक रिफ्रेशिंग लुक मिलेगा और एक शाइनिंग सा आपको रिप्रेजेंटेशन मिलेगा अपनी स्किन की तरफ से। तो ये कुछ टिप्स थी पुरुषों के स्किन से रिलेटेड। पुरुषों की त्वचा मोटी तैलीय होती है और महिलाओं की तुलना में अधिक पसीना निकलता है, लेकिन यह कठोर चमड़े की नहीं बनी होती जिसे रसायन या कठोर साबुन से रगड़ा जाए। पुरुषों की सुंदरता और स्किन की ज़रूरत को पूरा करने के लिए त्वचा को हाइड्रेट और चमकदार और कोमल बनाए रखने में मदद करने के लिए ये आपको ध्यान में रखना होगा इन सभी टिप्स के बारे में। अगर आप कोई फेस वॉश यूज़ नहीं करना चाहते, अगर आप कोई एडिशनल प्रोडक्ट्स यूज़ नहीं करना चाहते, तो आप इन घरेलू नुस्खों को आजमा सकते हैं और अपनी स्किन को हेल्दी बना सकते हैं इन गर्मियों में। कैसी लगी आपको ये टिप्स हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आप तक वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। फिटनेस एंड लाइफस्टाइल से जुड़ी हर खबर के लिए देखते रहिए India News Health.